Hello everyone, this is Siddharth Patel, welcome to Magnet Brains. आज का यह वीडियो आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि मैं फिर आ गया हूं। हमारे 20 मिनट में हम पूरे चैप्टर को समझने वाले हैं एक क्विक रिवीजन सीरीज में। इसमें हम लोग आज का जो हमारा चैप्टर होने वाला है वो है Indian politics, recent trends and development. Basically इस चैप्टर में हम लोग बात करेंगे कि 1989 से लेके आज तक, प्रेजेंट तक जो इंडियन पॉलिटिक्स किस हिसाब से फ्रेम हो रही है, किस हिसाब से इंडियन पॉलिटिक्स चल रही है, ये हम यहाँ पे समझेंगे। और मात्र 15 मिनट के अंदर अंदर, 15 से 20 मिनट के अंदर अंदर हम इस पूरे चैप्टर को बहुत अच्छे से समझ लेंगे। सो, अगर हम लोग मेन डेवलपमेंट देखें 1980s से, अगर हम 1980s वाला ही मेन डेवलपमेंट देखें तो वो कौन-कौन से थे। पहला था एंड ऑफ कांग्रेस सिस्टम, हम लोग देखते हैं, new economic reform, Mandal recommendation, era of coalition government, Ayodhya dispute and Babri Masjid demolition, assassination of Rajiv Gandhi. ये सारे मुद्दे हमको इनको यहाँ पे थोड़ा सा डिटेल में समझना है। तो हम लोग देखते हैं 1989 का जो इलेक्शन होता है उसमें कांग्रेस की डिफीट होती है और बहुत सारी रीजनल पार्टीज उभर के आती है। तो यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि जब रीजनल पार्टीज उभर के आती है, क्योंकि किसी भी सिंगल पार्टी को मेजॉरिटी नहीं मिलती है, ना ही कांग्रेस को मिलती है, तो बहुत सारी रीजनल पार्टीज उभर के आती है। अब जब सरकार बनानी होती है तो सरकार कैसे गठबंधन की बनती है, क्योंकि मेरे पास मेजॉरिटी नहीं है और मुझे नंबर चाहिए तो मैं बोलूंगा भाई तू भी आ जा, तू भी आ जा, तू भी आ जा, हम सब मिलके हम मेजॉरिटी में आए और हमने सरकार बनाई। तो यहां से हम लोग अलायंस फॉर्मेशन की पॉलिटिक्स देखते हैं। ऑल्दो 1967 का जो इलेक्शन था, याद करो 1967 का जो इलेक्शन था उसमें हमने कोएलिशन गवर्नमेंट के बारे में ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, कोएलिशन गवर्नमेंट तब फॉर्म हुई थी वो हम ऑलरेडी जान चुके हैं। लेकिन 1989 से लेके अगर हम बात करें 1989 से लेके 2014 तक इस एरा में हमने सिर्फ और सिर्फ कोएलिशन पॉलिटिक्स ही देखी है, क्योंकि यहां पे हम लोग क्या देखते हैं, यहां पे हम लोग देखते हैं कि किसी एक पॉलिटिकल पार्टी के पास में मेजॉरिटी आती ही नहीं है, तो यहां पे हमेशा गठबंधन की सरकार चलती है। कभी बीजेपी गठबंधन में आ रहा है तो कभी कांग्रेस गठबंधन में आ रहा है। क्लियर है, ये वाली चीज आपको यहां पे समझ में आ गई। तो अब गठबंधन की सरकार है तो जो कांग्रेस की जो हेजेमनी थी, जो कांग्रेस ने जो अपनी हेजेमनी बना के रखी थी, जिसको कि हम कांग्रेस सिस्टम से जानते हैं, वो कांग्रेस सिस्टम का कहीं ना कहीं डिक्लाइन शुरू हो जाता है। उस कांग्रेस सिस्टम की जो हेजेमनी, जो उस कांग्रेस सिस्टम का जो एक तरफा राज चलता था, वो राज कहीं ना कहीं कम होने लगता है। डिक्लाइन ऑफ कांग्रेस सिस्टम 1989 से हम लोग पढ़ते हैं कि यहां से कांग्रेस पार्टी की जो पॉपुलैरिटी है वो पॉपुलैरिटी धीरे धीरे दिन पर दिन कम होती जाती है।
क्लियर है? ये वाली चीज आपको यहाँ पे समझ में आ गई है। अब यहाँ पे हम लोग क्या देखते हैं, ये जो पीरियड है यहाँ पे हम लोग ओबीसीज के रिजर्वेशन के बारे में भी देखते हैं। यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि जो मंडल कमीशन था, मंडल कमीशन ने रिकमेंड किया था कि ओबीसीज को रिजर्वेशन मिलना चाहिए, और जो नेशनल फ्रंट गवर्नमेंट थी, प्राइम मिनिस्टर वीपी सिंह थे, उन्होंने इस चीज को यहाँ पे इंप्लीमेंट कर दिया था। अब हम देखते हैं कि जब संविधान बना था तो एससी और एसटी कैटेगरी को रिजर्वेशन मिला था, लेकिन यहाँ पे मंडल कमीशन ने यह रिकमेंड किया था कि कुछ अदर बैकवर्ड कम्युनिटीज ऐसी है जिसको कि रिजर्वेशन नहीं मिला, but still they are backward, उनको हमें थोड़ा सा आगे पुश करने की जरूरत है, तभी इस पूरे देश का बहुत अच्छे से डेवलपमेंट हो पाएगा। तो यहाँ पे नेशनल फ्रंट गवर्नमेंट ने ये जो मंडल कमीशन की जो रिपोर्ट है इसको यहाँ पे इंप्लीमेंट कर दिया था। अब जब इसे इंप्लीमेंट करेंगे तो यहाँ पे रिजर्वेशन मिल गया, एजुकेशन में, जॉब्स में मिल गया, तो यहाँ पे प्रोटेस्ट हो रहे थे। नेशन वाइड हमको प्रोटेस्ट देखने को मिले, कुछ लोग फेवर में, कुछ लोग अगेंस्ट में, कुछ लोग बोल रहे थे कि हमें भी ओबीसीज की, हमें भी ओबीसीज का हिस्सा अगर कोई लोग छूट गए थे तो कोई पॉलिटिकल पार्टी समर्थन में थी, कोई पॉलिटिकल पार्टी अगेंस्ट में थी। तो एक तरीके से पूरे नेशन वाइड हम लोग देख रहे थे कि ओबीसीज के रिजर्वेशन को लेके पूरे देश में एक समय पे प्रोटेस्ट चल रहे थे। देन नेक्स्ट अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे रिलीजन का पॉलिटिक्स में आना भी बहुत ज्यादा शुरुआत हुई थी, और इसमें हम लोग देखते हैं कि भारतीय जनता पार्टी की अच्छी खासी से एंट्री होती है। और यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि जो बीजेपी है वो मेजॉरिटी हिंदुत्व की आइडियोलॉजी पे, और जो यहाँ पे कांग्रेस का हमने शाह बानो केस में देखा था, जब यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने वर्डिक्ट दिया था, जब यहाँ पे तलाक, जो ट्रिपल तलाक को लेकर, और ये जो जब सुप्रीम कोर्ट ने वर्डिक्ट दिया था तो कैसे कांग्रेस ने उस जजमेंट को पलट दिया, क्योंकि उनको एक पर्टिकुलर कम्युनिटी से बहुत ज्यादा प्रेशर आ रहा था तो उन्होंने उस जजमेंट को ही पलट दिया। तो कांग्रेस भी कहीं ना कहीं माइनॉरिटी पॉलिटिक्स एक तरीके से कहीं ना कहीं हम वहां पे वो देख रहे थे। और यहाँ पे रिलीजन का हमने कहीं ना कहीं देखा है, कोई भी पॉलिटिकल पार्टी हो वो रिलीजन को पॉजिटिव नेगेटिव वो एक ऑल टुगेदर डिफरेंट डिबेट है, हमें उसमें नहीं जाना है, लेकिन रिलीजन का पॉलिटिक्स में इन्वॉल्वमेंट यहाँ पे स्टार्ट हो गया था। क्लियर है, ये वाली चीज भी आपको यहाँ पे क्लियर हो गई है। अब रिलीजन का आने लग गया तो एक अयोध्या इशू भी उस समय आया था। अयोध्या इशू हम देख रहे हैं 1940s से ही हम लोग देख रहे थे कि ये 1940s और उससे पहले भी हम वहां से देख रहे थे कि ये जो इशू है ये बहुत ज्यादा प्रोमिनेंट रहा है, और इसमें दो कम्युनिटीज हिंदू एंड मुस्लिम्स, ये दोनों के लिए बहुत ही ज्यादा एक सेंसिटिव मुद्दा एक तरीके से रहा है। और वहां पे हमने ये देखा कि वहां पे जो बाबरी मस्जिद थी उसका डिमोलिशन होता है, फिर मंदिर की वहां पे बात होती है, और फिर सुप्रीम कोर्ट के केसेस और ये तमाम तरीके की चीजें भी हमने यहाँ पे देखा। 1992 में बाबरी मस्जिद का डिमोलिशन होना, ये सारी चीजें। और जो कर सेवक, फिर जो उस समय आपने एक और देखा होगा कि गुजरात में जो हमने देखा था गुजरात रॉयट्स जो देखते हैं, जब कर सेवक वहां से आ रहे थे तो गुजरात में जब वो ट्रेन का एक वो बोगी का हिस्सा जब जला तो वहां पे हम लोग देख रहे थे जब कर सेवकों का वो हुआ था तो गुजरात में कैसे रॉयट्स हुए। तो यहाँ पे हम लोग देख रहे थे कि रिलीजन का पॉलिटिक्स में एक हम देख रहे थे कि इन्वॉल्वमेंट यहाँ पे हमको देखने को मिल रहा था। कोएलिशन गवर्नमेंट के बारे में मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं कि कोएलिशन गवर्नमेंट यहाँ पे रही है और अच्छे खासे समय रही है। इस समय पे आप देखेंगे तो असैसिनेशन ऑफ राजीव गांधी भी, जो हमारे प्राइम मिनिस्टर थे, उनका असैसिनेशन हो जाता है। ये श्रीलंका वाला और ये जो इशू चल रहा था इसमें हमने, हम हमारे जो प्रधानमंत्री होते हैं हम हमारे प्रधानमंत्री को खो देते हैं। यहाँ पे अब हम लोग देखते हैं कि यूपीए के टेन्योर रहे जब हमारे प्राइम मिनिस्टर थे मिस्टर मनमोहन सिंह, एंड यहाँ पे बीजेपी के भी टेन्योर रहे जब हमारे जो प्राइम मिनिस्टर थे वो थे मिस्टर अटल बिहारी वाजपेयी। क्लियर है? तो यूपीए और एनडीए के टेन्योर की बात की गई है, इसको अगर आपको पढ़ना है तो आप इसका एक स्क्रीनशॉट यहाँ पे ले सकते हैं। ठीक है, फिर यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि न्यू इकोनॉमिक रिफॉर्म्स की भी बात है। 1991 में हम लोग देख रहे थे कि न्यू इकोनॉमिक रिफॉर्म्स आए हैं। न्यू इकोनॉमिक रिफॉर्म्स में ऑल्दो इंडिया अपने आप को बहुत ही क्लोज्ड इकोनॉमी, हम मिक्स्ड मॉडल बोलते हैं, लेकिन इंडिया ने तो भी अपनी इकोनॉमी को बहुत क्लोज रखा। और यहाँ पे हम लोग देख रहे थे कि 1991 में इंडिया ने अपनी इकोनॉमी ओपन अप करी थी, वर्ल्ड बैंक ने हमें लोन दिया था और उसको हमने ओपन अप करी थी। यहाँ पे लिबरलाइजेशन हुआ इकोनॉमी का, जो लॉज वगैरह वो ईज किए गए, उसकी उसके चलते हमने प्राइवेटाइजेशन देखा और एक तरीके से जो इंडिया ग्लोबल कम्युनिटी से और ज्यादा घुल मिलने लग गया। आज की तारीख में बात करते हैं तो आज की तारीख में आ, कोई भी पॉलिटिकल पार्टीज हो, उन्होंने ओबीसी के रिजर्वेशन को एक्सेप्ट किया, उन्होंने इकोनॉमिक रिफॉर्म को एक्सेप्ट किया कि हाँ ये बढ़िया है, ठीक है। और क्रिटिसिज्म हर चीज के होते हैं, लेकिन मोर और एवर हम एक इन जनरल बात कर रहे हैं, उन्होंने एक्सेप्ट किया। आज की तारीख में हम लोग देखते हैं कि जब भी कोएलिशन सरकारें बन रही है तो कोएलिशन सरकार आइडियोलॉजिकल बेसिस पे नहीं बन रही। यहाँ पे हम लोग देखते हैं प्रैग्मेटिज्म, ठीक है, कि चलो अपन साथ में आ जाते हैं, मतलब रियलिटी पे बन रही है। ऐसा नहीं कि तेरी आइडियोलॉजी अलग है मेरी अलग है, हम सरकार कैसे बनाएंगे, नहीं। आज की तारीख में सरकार बनाना है, चलो भले ही आप नॉर्थ पोलो मैं साउथ पोलो, हमारी आइडियोलॉजी अलग है, साथ में आते हैं, सरकार बनाते हैं, काम करते हैं। कोएलिशन गवर्नमेंट के नुकसान फायदे अपने दोनों हैं, इस पे भी सवाल आपसे बार बार पूछा गया है। नुकसान में यह होता है कि अगर दो तीन पॉलिटिकल पार्टीज मिलके साथ में आती है और सरकार बनाती तो एक प्रधानमंत्री, एक यहाँ से होम मिनिस्टर, एक यहाँ से फाइनेंस मिनिस्टर, फिर डिसीजंस नहीं हो पाते, करप्शन हमें ज्यादा देखने को मिलता है। वहीं अगर हमें स्टेबल गवर्नमेंट में देखते हैं तो वहां पे हम लोगों को देखने को मिलता है कि वो स्टेबल गवर्नमेंट कहीं ना कहीं डिक्टेटरशिप में कन्वर्ट हो जाती है। तो स्टेबल गवर्नमेंट, कोएलिशन गवर्नमेंट, इनका आपको ध्यान रखना है। 2014 से हम लोग देख रहे हैं कि इंडिया में फुल मेजॉरिटी गवर्नमेंट है और इसको हमारे पॉलिटिकल साइंटिस्ट ने बीजेपी सिस्टम बोला क्योंकि 2014 में बीजेपी या फिर कहो एनडीए लेड बीजेपी गवर्नमेंट, और 2019 में भी यही रहा। और हम लोग स्टेट में भी देख रहे हैं कि बीजेपी का इन्वॉल्वमेंट, मतलब बीजेपी की सरकारें हैं, तो इसको बहुत सारे पॉलिटिकल साइंटिस्ट हैं, उन्होंने एक नया टर्म दिया, that is the BJP system. एक चीज और आपको ध्यान रखनी है कि रीजनल पार्टीज का रोल बहुत ज्यादा बढ़ गया है। रीजनल पार्टीज का रोल कैसे बहुत ज्यादा बढ़ गया है, हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं कि रीजनल पार्टीज भी रीजनल पार्टीज भी बहुत सारी उभरी हैं, और वो रीजनल पार्टीज जो अप, जो स्टेट की आवाज़ जो पहले एक स्टेट में ही रह जाती थी, अब वो आवाज़ पार्लियामेंट तक गूंजती है। जैसे आप लोग देखते हो कि तृणमूल कांग्रेस है वो वेस्ट बंगाल के इश्यूज को ज़्यादा अच्छे से एड्रेस करेगी, या कम्युनिस्ट पार्टी वो केरला के इशू को ज़्यादा अच्छे से एड्रेस करेगी, ना ही कांग्रेस और ना ही बीजेपी इतने अच्छे से कर पाएगी। और उनका फिर पार्लियामेंट में अच्छा रिप्रेजेंटेशन भी है। तो हम लोग देखते हैं कि आजकल रीजनल पार्टीज भी बढ़ चढ़ के यहाँ पे क्या देख रहे हैं, रीजनल पार्टीज भी बढ़ चढ़ के आ, उनका रोल है। अब यहाँ पे हमें प्रेजेंट गवर्नमेंट की कुछ स्कीम्स को ध्यान करना है, जैसे प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना, स्वच्छ भारत अभियान, जनधन योजना, ठीक है, दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजना, स्मार्ट सिटीज, ये तमाम तरीके की गवर्नमेंट स्कीम्स लेके आई है। इसको भी आपको ध्यान रखना है। Coalition government, majority government, present government की स्कीम्स, इन स्कीम्स को हमें यहाँ पे ध्यान रखना है। और बीजेपी को 2019 में एक बहुत अच्छी बहुमत मिली। ये तमाम चीजें, ये जो एडिशनल टॉपिक्स ऐड हुए हैं, मैंने आपको एडिशनल टॉपिक के साथ में ही यहाँ पे करवा दिया है। तो इसी के साथ में हमने मात्र ही कुछ मिनट में पूरे चैप्टर की एक तरीके से समरी देख ली। आई होप आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। कुछ छूट गया हो, कुछ नहीं समझ में आया हो तो detail explanation already Magnet Brains पर अवेलेबल है, आप वहां से देख सकते हैं। Magnet Brains एक कंप्लीटली फ्री एजुकेशन प्लेटफॉर्म है। यहाँ पे जितने भी वीडियोस होते हैं वो सारे वीडियोस बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट होते हैं। यहाँ पे अगर आपको यूट्यूब चैनल पे वीडियो नहीं मिल रहा है तो आप Magnet Brains की वेबसाइट, जो कि आप गूगल पे जाके magnetbrains.com करके सर्च करेंगे तो Magnet Brains की वेबसाइट आ जाएगी, वहां से आप इन सभी वीडियोस को देख सकते हैं। नहीं तो प्ले स्टोर से आप लोग Magnet Brains का ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, वहां से भी आप इन वीडियोस को देख सकते हैं। Magnet Brains पर ये तमाम कोर्सेज के वीडियोस आपको 100% फ्री मिलेंगे और Magnet Brains आपको हाई क्वालिटी एजुकेशन का वादा करता है। ये कुछ इस तरीके से आप ऐप में भी सारी चीजें पढ़ सकते हैं। Magnet Brains पर बहुत सारे बुक्स बुक्स और ई बुक्स अवेलेबल हैं आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, तो अगर आपको इनके बारे में और कोई जानकारी चाहिए तो इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। सो, इसी के साथ अब मेरी मुलाकात होगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में, उसमें भी हम मात्र ही 10 से 15 मिनट में हम पूरे चैप्टर को समझ लेंगे। सो, तब तक आप पढ़ाई कीजिए, मुलाकात होती है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।